Top four best 5G Vivo smartphones under fifteen thousand rupees. तो दोस्तों जो वीवो कंपनी है ना, वो अपने टॉप नॉच लेवल वाले कैमरे क्वालिटी और अपने डिज़ाइन के लिए मेनली जाना जाता है। तो अगर आप भी अभी के टाइम पे एक ज़बरदस्त आप वीवो का स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं तो मैंने आपके लिए गिने चुने चार बेस्ट वीवो स्मार्टफोन्स को सेलेक्ट करा है, जो कि आपको इस बजट प्राइस में देखने को मिल जाएंगे, जो कि आपको बारह हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपीज़ के बजट प्राइस में देखने को मिल जाएंगे। सो प्रॉपर पूरी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहेगा वीडियो में लास्ट तक। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो कर लीजिए, ताकि आपको फ्यूचर के भी अपडेट्स देखने को मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें हमारी लिस्ट के फर्स्ट नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, तो वो हमने रखा है वीवो की तरफ से आने वाला Vivo T two five G smartphone, जो कि आपको fifteen to sixteen thousand rupees की बजट प्राइस में देखने को मिल जाएगा। और ये स्मार्टफोन मेनली उन लोगों के लिए है जो अपना बजट थोड़ा सा इंक्रीज कर सकते हैं, तो वो लोग इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। यहाँ पर आपको स्पेसिफिकेशंस काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाते हैं और आप एक हज़ार रुपीज़ एक्स्ट्रा लगा के जब इस स्मार्टफोन को परचेज करोगे तब आपको ये स्मार्टफोन वर्थ इट लगेगा। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको performance के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक ऑक्टा कोर 5G processor मिल जाता है। यहाँ पर आपको सिक्स जीबी तक की रैम सपोर्ट एंड 128 जीबी की इनबिल्ट मेमोरी भी मिल जाती है। इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर भी 4500 एम एच की बड़ी बैटरी के साथ 44 वाट का super fast flash charging support भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा वहीं पर अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.38 इंचेस की एक एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो 413 PPI pixel density पर वर्क करती है। इसके अलावा यहाँ पर आपको अप टू 1300 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस मिल जाती है, 90 एच का रिफ्रेश रेट सपोर्ट मिल जाता है। एंड वही एट द एंड अगर बात करें फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 64 प्लस 2 मेगापिक्सल का डुअल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है विद OIS सपोर्ट। और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी पी में अपनी वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर फुल एच डी में इजीली रिकॉर्ड कर सकते हैं। एंड इसके अलावा आपको सामने की तरफ भी 16 मेगापिक्सल का एक काफी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारे लिस्ट के सेकंड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में। तो सेकंड नंबर पे हमने रखा है वीवो की तरफ से आने वाला Vivo T one five G smartphone. और ये स्मार्टफोन आपको ईजिली फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ की बजट प्राइस में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर भी आपको स्पेसिफिकेशंस काफी कमाल के देखने को मिल जाते हैं। बट हाँ, ये स्मार्टफोन थोड़ा सा पुराना है। अगर स्पेसिफिकेशंस की बात करी जाए तो अभी भी इस बजट को जस्टिफाई करते हैं। तो अगर आप अभी के टाइम पे इस स्मार्टफोन के साथ जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं। तो अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको performance के लिए क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 का 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पर क्लॉक्ड ऑक्टा कोर 5G processor मिल जाता है, जहाँ पर आपको फोर जी बी की रैम सपोर्ट, 128 जीबी की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाती है। एंड इसके अलावा वहीं पर आपको बैटरी के तौर पर भी 5000 एम एच की एक बड़ी बैटरी के साथ 18 वाट का नॉर्मल फ्लैश चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.58 इंचेस की एक I P L L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred zero eight pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred one P P I pixel density पे वर्क करती है। इसके अलावा आपको एच डी आर टेन का सपोर्ट देखने को मिल जाता है एंड वन ट्वेंटी एच की रिफ्रेश रेट सपोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। सो बजट रेंज के अकॉर्डिंग आपको डिस्प्ले वाइज भी स्पेसिफिकेशंस काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। वहीं पे एट the end अगर बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको 50 megapixel plus 2 megapixel plus 2 megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सपोर्ट देखने को मिलता है और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एटी में अपनी वीडियोज़ को फुल एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके अलावा भी आपको सामने की तरफ भी 16 मेगापिक्सल का एक सेंसर देखने को मिल जाता है। इसके बाद चलिए अब बात कर लेते हैं हमारी लिस्ट के थर्ड नंबर वाले स्मार्टफोन के बारे में, जो कि हमने रखा है वीवो की तरफ से आने वाला Vivo Y twenty eight five G smartphone. और यह स्मार्टफोन आपको thirteen to fourteen thousand rupees की बजट प्राइसेस में देखने को मिल जाएगा। और ये वीवो की ऑफलाइन सीरीज से है, सो यह स्मार्टफोन ज़्यादातर आपको ऑफलाइन मार्केट में ही देखने को मिलेगा। अगर आप ऑफलाइन मार्केट में जाते हैं तो ये स्मार्टफोन आपको और सस्ता भी देखने को मिल जाएगा। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 का 2.2 गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक्ड अच्छा खासा बजट रेंज के अकॉर्डिंग ऑक्टा कोर 5G processor देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आपको फोर जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB तक की इनबिल्ट मेमोरी देखने को मिल जाएगी। एंड इसके अलावा भी आपको फाइव थाउजेंड एम एच की काफ़ी बढ़िया बड़ी बैटरी के साथ 15 वाट तक का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर 6.56 इंचेस की एक काफ़ी बढ़िया I P L L C D panel देखने को मिल जाएगी, जो कि seven twenty into sixteen hundred twelve pixels की होगी। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो two hundred sixty nine P P I pixel density पे वर्क करती है। इसके अलावा आपको नाइन्टी एच तक का रिफ्रेश रेट सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर एट the end वहीं पे बात करें इस स्मार्टफोन के फोटोग्राफी फीचर्स के बारे में, तो यहाँ पर आपको फिफ्टी प्लस टू मेगा पिक्सल का एक डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है विद ओ I S support. और आप यहाँ से मैक्सिमम टेन एट्टी पी में अपने वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर इजिली फुल एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं आपको सामने की तरफ भी एट मेगा पिक्सल का एक काफ़ी बढ़िया सेंसर देखने को मिल जाता है। सो ओवरऑल इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस भी काफ़ी कमाल के देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद अब बढ़ते हैं हमारी लिस्ट के फोर्थ एंड लास्ट स्मार्टफोन की तरफ, जो कि हमने रखा है वीवो की तरफ से आने वाला Vivo T two X five G smartphone. और ये स्मार्टफोन आपको ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ की बजट रेंज में देखने को मिलेगा। और मेरे हिसाब से इस बजट रेंज का ये सबसे बढ़िया स्मार्टफोन है जो कि आपको इस प्राइस रेंज में देखने को मिल जाता है। तो आप इस स्मार्टफोन के साथ जा सकते हैं। यहाँ पर भी आपको 5G कनेक्टिविटी देखने को मिल जाती है। अगर डिटेल से बात करें हम इस स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के लिए मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 का चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि 2.2 गीगाहर्ट्ज़ में क्लॉक्ड एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। यहाँ पर आपको फोर जीबी रैम सपोर्ट के साथ one hundred twenty eight GB की इनबिल्ट मेमोरी भी मिल जाती है। इसके बाद वहीं पे बैटरी के तौर पर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी के साथ 18 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। एंड इसके अलावा वहीं पर अगर बात करें इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले स्पेसिफिकेशंस के बारे में, तो यहाँ पर आपको डिस्प्ले के तौर पर भी 6.58 इंचेस की एक I P S L C D panel देखने को मिल जाती है, जो कि ten eighteen to twenty four hundred zero eight pixels की है। और ये जो डिस्प्ले पैनल है वो four hundred one P P I pixel density पे वर्क करती है। इसके अलावा एट the end अगर वहीं पे फोटोग्राफी की बात करें तो यहाँ पर आपको फिफ्टी प्लस टू मेगा पिक्सल का एक डुअल लेयर कैमरा सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और यहाँ से आप मैक्सिमम टेन एट्टी पी में अपने वीडियोस को थर्टी एफ पी एस पर फुल एच डी में रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं आपको सामने की तरफ भी एट मेगा का एक फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। सो आप अपने चॉइस या फिर अपने नीड यूजर्स के बेसिस पर किसी भी स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं। So at the end of this video I hope कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रही होगी। सो अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को सिंपली कर दीजिएगा लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तो तब तक के लिए राधे राधे।